नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने चैनल NEETESH_PANDEY में। इस वक्त मैं एक ऐसी खबर लेकर आपके बीच आया हूं जो कि बहुत दिनों से हमारे प्रशिक्षुओं को इंतज़ार था। क्या SCHOLERSHIP अभी भी आ सकती है, और जो आ सकती है तो कैसे आ सकती है? इस वीडियो को पूरा देखें, पूरी कोशिश की जाएगी छात्रवृत्ति को रिलेटेड आप सारी बातें जान सकें और क्या छात्रवृत्ति आ सकती है या नहीं आएगी, या सभी टॉपिक इस वीडियो में कवर हो जाएंगे। यदि वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें। सटीक ऐसे ही शानदार न्यूज़ पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और यह वीडियो अपने उन सभी साथियों को ज़रूर शेयर करें जिनकी SCHOLERSHIP नहीं आई थी, डीएलएड के हों, उनको ज़रूर शेयर करें। तो साथियों, आज का मेन मुद्दा यही है, क्या SCHOLERSHIP अभी भी आ सकती है? इस मुद्दे पे लखनऊ के एक न्यूज़पेपर में कटिंग में ऐसा निकला है जिससे कुछ आसार लग रहे हैं कि आप सभी की SCHOLERSHIP आ सकती है। अब मैं उस न्यूज़पेपर कटिंग को पढ़ता हूँ, साक्ष्य के रूप में टेलीग्राम चैनल पर आपको उपलब्ध करा दी जाएगी। छात्रवृत्ति और फीस से वंचित छात्रों को राहत, ऐसा लिखा गया है। समाज कल्याण विभाग की छात्रवृत्ति और फीस भरपाई योजना में पिछले शैक्षिक सत्र 2020-21 में आवेदन करने के बाद मामूली खामियों की वजह से छात्रवृत्ति व फीस भरपाई की सुविधा पाने से वंचित रह गए छात्र छात्राओं के लिए राहत भरी खबर। सामान्य वर्ग के ऐसे बयालीस हजार छात्र छात्राएं, जबकि अनुसूचित जाति के ऐसे वंचित छात्र छात्राओं की संख्या निन्यानवे हज़ार है। मतलब अनुसूचित जाति के निन्यानवे हज़ार और सामान्य वर्ग के बयालीस हज़ार प्रशिक्षु परेशान थे। समाज कल्याण निदेशालय ने आवेदक छात्र छात्राओं के आवेदन की मामूली खामियों को दुरुस्त कर छात्रवृत्ति व फीस भरपाई की राशि आवेदक के खाते में भेजे जाने के लिए 14 सितंबर तक मौका दिए जाने का आदेश दिया गया है। 14 सितंबर तक आपकी SCHOLERSHIP आ सकती है। आखिरी उम्मीद आप लोगों के लिए अभी भी जिंदा है। 14 सितंबर तक आप सभी की SCHOLERSHIP आ सकती है। संयुक्त निदेशक पी के त्रिपाठी जी ने बताया है कि कई छात्र छात्राएं हैं जिनके आवेदन रोके गए थे। इसके कई कारण थे, जैसे पिछले सत्र में छात्रवृत्ति व फीस भरपाई के आवेदन में उनके बैंक का अन्य बैंक में विलय, जैसा कि कुछ हमारी इलाहाबाद ग्रामीण बैंक का विलय हो गया था दूसरी बैंक में, यह विलय होने के कारण आईएफएससी कोड बदल गया था, जिसके कारण बैंक से लिंक नहीं हो पाए थे खाते, तो कुछ समस्याएं रही थी। इसी के कारणवश SCHOLERSHIP आने में दिक्कत रही। मास्टर फीस की दिक्कत, जिला स्तर पर निर्णय न लेना, आवेदक द्वारा भरे गए अंक में भी समस्याएं आई थी। तो साथियों, एक आपके लिए राहत भरी खबर है, 14 सितंबर तक छात्रवृत्ति व फीस भरपाई की स्वीकृति का निर्णय प्रशासन की ओर से लिया जाएगा। यदि वीडियो पसंद आई हो तो अपने साथियों को जरूर शेयर करें। ऐसे ही सटीक और खबर पक्की न्यूज़ जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।